Hello friends, my name is Kajal Kumari और मैं आप लोगों का Shanti Competitive Institute में स्वागत करती हूँ। आज हम लोग Percentage का सेकेंड लेक्चर देखेंगे। I hope student की फर्स्ट लेक्चर में आप लोगों को कोई भी दिक्कत नहीं हुई होगी। आज हम लोग सेकेंड लेक्चर में कुछ बेसिक क्वेश्चन, मीडियम लेवल के क्वेश्चन, ऐसा समझिए बेसिक टू मीडियम लेवल के कुछ क्वेश्चंस है जिसके बारे में आज हम लोग डिस्कस करेंगे। ठीक है, चलिए हम लोग क्वेश्चन पे चलते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन हमारा देखिए, देखिए फर्स्ट क्वेश्चन है और टीम प्लेड 40 गेम्स। देखिए एक टीम है जिसने 40 गेम खेले जिसमें 24 गेम वो जीत गए हैं, 124। तो देखिए हम लोगों को यहाँ पे क्वेश्चन में मांग रहा है what is the percentage of the game won by that team. देखिए इसमें हम लोगों को मांग रहा है कि मतलब 40 गेम तो 40 गेम कुल गेम है, जबकि उसमें से 24 गेम वो जीत गए हैं, तो वही जीता गया गेम का हम लोगों को Percentage मांग रहा है। तो देखिए Percentage हम लोगों को इसका निकालना है। देखिए हमारा फर्स्ट ऑप्शन है 100, सेकेंड है 150 और थर्ड है 200 और फोर्थ है 300। देखिए हम लोग अब सॉल्यूशन पे चलते हैं। देखिए ये सबसे इजी क्वेश्चन है। I hope student आप लोगों को अच्छे से समझ में आएगा। देखिए इसमें दिया गया है कि मतलब प्रतिशत निकालने के लिए किसका जीता गया गेम का। तो देखिए अभीष्ट प्रतिशत यहाँ पे लिख दिया है और गेम कितना जीता है, 24 गेम जीत गया है वो, जिसमें टोटल गेम 40 है। तो Percentage बोल रहा निकालने के लिए, तो 100 से हम लोग गुना कर देंगे। तो देखिए आंसर आ गया है 60%। ठीक है, यहाँ तक कोई भी दिक्कत। देखिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। देखिए हम लोगों का सेकेंड क्वेश्चन है, in a marriage ceremony 32% are female, 54% are male and 196 children. देखिए एक मैरिज सेरेमनी है जिसमें 32% फीमेल है, 54% मेल है और 196 चिल्ड्रेन है। तो इसमें हम लोगों को मांग रहा है कि how many males are there in the marriage ceremony. यहाँ इस मैरिज सेरेमनी में कितने मेल है, जबकि हम लोगों को Percentage में दे दिया है 54%। देखिए हमारा पहला ऑप्शन है 756, दूसरा है 448, तीसरा है 332 और चौथा है 324। देखिए हम लोग सॉल्यूशन पे चलते हैं।
देखिए सॉल्यूशन, देखिए टोटल मैन और हम लोग यहाँ पे मान लेंगे हंड्रेड परसेंट, क्योंकि हम लोगों को नहीं दिया गया है। मतलब इससे मैरिज सेरेमनी में टोटल आदमी, मतलब जेंट्स हो या लेडीज हो या बच्चे हैं, सारे को मिलाकर हम हंड्रेड परसेंट मान लिए हैं, जिसमें महिला की संख्या देखिए दिया गया है बत्तीस प्रतिशत और मेन की संख्या चौवन प्रतिशत। तो हम लोगों को यहाँ पे बच्चे की संख्या निकालना, वो भी Percentage में, हम लोगों को नंबर में तो दे दिया गया है वन नाइन्टी सिक्स, तो हम लोगों को Percentage में निकालना। तो जैसे ही हम लोग Percentage में निकालेंगे बच्चों की संख्या, तो देखिए हंड्रेड परसेंट कुल आदमी है जिसमें बच्चे भी इंक्लूड है, तो जिसमें थर्टी टू परसेंट फीमेल है और फिफ्टी फोर परसेंट मेल है। तो देखिए यहाँ पे मेल और फीमेल की संख्या जोड़ देंगे और हंड्रेड परसेंट में से घटा देंगे, तो देखिए hundred percent minus eighty six percent, तो हम लोगों को मिल गया चौदह प्रतिशत। तो देखिए हम लोगों को बच्चे की संख्या यहाँ मिल गया है चौदह प्रतिशत। तो हम लोग यहाँ पे दे आगे लिखेंगे चौदह प्रतिशत बराबर एक सौ छियानवे, क्योंकि चौदह प्रतिशत बराबर एक सौ छियानवे कैसे होगा, क्योंकि हम लोगों को दे दिया गया है ऑलरेडी बच्चे की संख्या एक सौ छियानवे है। तो देखिए यहाँ पे Percentage में बच्चे की संख्या हम लोगों को निकल गया है चौदह प्रतिशत, इसलिए हम दोनों को इक्वल कर देंगे। तो देखिए वन परसेंट किया तो एक सौ छियानवे बटे चौदह हो गया है। और हम लोगों को यहाँ पे कुल मांग रहा है, कुल आदमी कितना है। तो देखिए कुल आदमी हंड्रेड परसेंट है, तो देखिए हम दोनों साइड इसके हंड्रेड हंड्रेड से गुना कर देंगे, दोनों साइड हंड्रेड हंड्रेड से गुना कर देंगे, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे गुना कर दिया तो हंड्रेड परसेंट बराबर क्या हो जाएगा, एक सौ छियानवे बट्टे चौदह गुनी एक सौ, तो चौदह चौदह एक सौ छियानवे। तो देखिए कुल आदमी हम लोगों को यहाँ पे चौदह सौ मिल गया। हम लोग टोटल आदमी माने हुए थे हंड्रेड परसेंट, तो देखिए हंड्रेड परसेंट बराबर कितना आ जाएगा चौदह सौ, और चौदह सौ क्या आ जाएगा कुल आदमी, क्योंकि हम लोग हंड्रेड परसेंट को कितना क्या माने थे कुल आदमी, ठीक है, कुल आदमी बराबर hundred percent. I hope student यहाँ तक आप लोगों को कोई भी दिक्कत नहीं हुआ होगा। और देखिए हम लोग को अब कुल आदमी तो निकल गया है यहाँ, तो इसमें बोल रहा है पुरुष की संख्या कितनी है। तो देखिए कुल पुरुष हम लोगों को कुल पुरुष की संख्या हम लोगों को निकालना है तो पहले कुल आदमी को लिखेंगे, कुल आदमी को गुना कर देंगे। कितना परसेंट पुरुष है उस मैरिज सेरेमनी में? 54%। तो 54% से उनको, उसको गुना कर देंगे। तो देखिए ये 100 ये 100 आपस में कट हो जाएंगे और 14 को आप 54 से गुना कीजिएगा तो 756 आ जाएगा। देखिए हम लोगों को यहाँ पे कुल आदमी निकल गया है 756। ठीक है, का थर्ड क्वेश्चन है, in a election 3 candidate contested. देखिए यहाँ पे दिया गया क्वेश्चन में एक इलेक्शन हो रहा है जिसमें 3 कैंडिडेट पार्टिसिपेट किए हैं, चुनाव लड़े हैं, जिसमें पहले कैंडिडेट को मिला है 40%, ठीक है, यहाँ तक कोई दिक्कत, और दूसरे को मिला है, अ, 36%। और हम लोगों को दे दिया गया है if the total number of votes was 36,000। देखिए हम लोगों को यहाँ पे टोटल नंबर ऑफ वोट दे दिया गया है 36,000, और जिसमें पहले कैंडिडेट को 36,000 का 40% मिला है और दूसरे को 36,000 का 36% मिला है। तो हम लोगों को यहाँ पे क्वेश्चन में मांग रहा है then how many votes did the third candidate get. यहाँ पे हम लोगों को मांग रहा, मांग रहा है कि मतलब तीसरा आदमी जो, तीसरा कैंडिडेट जो, अ, ये चुनाव जो लड़े हैं तो उसको कितना वोट मिलेगा। हम लोगों को यहाँ पे इसका वोट Percentage में नहीं मांग रहा है, हम लोगों को यहाँ पे न्यूमेरिकल वैल्यू में मांग रहा है। सो देखिए वही क्वेश्चन हम लोग हिंदी में देखते हैं। देखिए एक चुनाव में 3 प्रत्याशी चुनाव लड़े, पहले प्रत्याशी को 40% वोट मिले और दूसरे को 36%। देखिए कुल मत हम लोगों को यहाँ पे दे दिया गया 36,000, और देखिए यहाँ पे मांग रहा है कि मतलब तीसरे प्रत्याशी को कुल कितने मिले मत। तो देखिए हम लोगों का पहला ऑप्शन है आठ, आठ हजार चालीस, दूसरा है 8,640, तीसरा है 9,360 और चौथा है 9,640। तो देखिए हम लोग सॉल्यूशन पे चलते हैं। देखिए हम लोग यहाँ पे पहले मान लिए हैं कुल मत, कुल मत हम लोग मान लिए हैं 100%। फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोगों को नहीं दिया गया है कितना मत है, Percentage में पहले हम लोग निकाले हैं। तो देखिए कुल मत 100% लिख दिए, जिसमें पहला प्रत्याशी को 40% मत मिला है और दूसरे को 36% मत मिला है। तो यहाँ पे हम लोग तीसरे प्रत्याशी को कितना प्रतिशत मत मिला है ये पहले निकाल लेंगे।
देखिए तीसरे प्रत्याशी को, देखिए 100 में से पहले और दूसरे प्रत्याशी को जोड़कर और घटा देंगे तो यहाँ पे 24 प्रतिशत हम लोगों को मिल गया है। देखिए 100 में से छिहत्तर को घटा देंगे तो 24 प्रतिशत हो जाएगा और ये 24 प्रतिशत किसका मत हो जाएगा, तीसरे प्रत्याशी का। ठीक है, तो चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे हम लोगों को क्वेश्चन में क्या मांग रहा है, तीसरे प्रत्याशी को कुल कितने मत मिले। तो देखिए हम लोगों को तो प्राप्त हो गया यहाँ पे 24 प्रतिशत मत मिले हैं, लेकिन यहाँ पे हम लोगों को न्यूमेरिकल वैल्यू में मांग रहा है, इसलिए देखिए हम लोग आगे देखते हैं। तो यहाँ पे बोल रहा है, निकाले हैं तीसरे प्रत्याशी को मिला मत। देखिए यहाँ पे तीसरे प्रत्याशी को मिला मत हम लोग निकालेंगे तो देखिए छत्तीस हजार कुल मत हो गया, जिसमें पहले प्रत्याशी को कितना मिला है, चौबीस प्रतिशत। ठीक है, तो देखिए हम लोग यहाँ पे चौबीस बट्टे एक सौ लिख देंगे और देखिए हम लोग यहाँ पे एक सौ एक सौ कट हो जाएगा। तो देखिए हम लोगों को यहाँ पे आठ हजार छः सौ चालीस मत प्राप्त हुए हैं तीसरे प्रत्याशी को। ठीक है, यहाँ तक कोई भी दिक्कत नहीं होनी चाहिए। इस टाइप के क्वेश्चन हमेशा पूछे ही जाते एग्जाम में स्टूडेंट, सो प्लीज़ आप लोग इन सबको नेगलेक्ट मत कीजिएगा। और कोई भी रेफरेंस बुक हो या कॉम्पिटिटिव लेवल के बुक हो, प्लीज़ इस टाइप के क्वेश्चन सब जो हम बता रहे हैं प्लीज़ आप लोग रिवीजन करते रहिए। देखिए हम लोग चौथा क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हम लोगों को क्वेश्चन में दे दिया गया on subtracting 15 from a number it is reduced to 18% of that number. देखिए एक संख्या की बात कह रहा है, मतलब वो संख्या हम लोगों को भी नहीं पता, लेकिन वो संख्या निकालना है। वो कौन ऐसा संख्या है जिसमें से 15 घटाने पर वह उस संख्या का 80% हो जाती है। तो बताइए what is the 40% of that number, तो उसी संख्या का 40% क्या होगा। तो देखिए एक संख्या से 15 घटाने पर वह घटकर उस संख्या का 80% रह जाती है, तो उस संख्या का 40% क्या है, तो हम लोगों को क्वेश्चन में मांग रहा है। तो देखिए पहला ऑप्शन है 75, दूसरा है 60 और तीसरा है 30 और चौथा है 90। तो देखिए हम लोग इसके सॉल्यूशन पे चलते हैं। हम लोगों को तो संख्या नहीं पता है, तो हम लोग संख्या मान लेंगे। क्या मानेंगे, कुछ भी, A B C D X Y Z कुछ भी। तो देखिए हम लोग यहाँ पे संख्या मान लिए, माना कि संख्या एक्स प्रतिशत है, तो एक्स में से 15 को घटाएंगे, क्योंकि हम लोगों को इसमें दे दिया गया है एक संख्या से 15 घटाने पर वह घटकर उस संख्या का 80% रह जाती है। तो देखिए एक्स में से पंद्रह को घटा देंगे बराबर एक्स का अस्सी प्रतिशत हो जाती है। तो एक्स माइनस पंद्रह, बीस चौके अस्सी और बीस पंचे सौ। देखिए फोर एक्स बटे फाइव यहाँ आ गया है। तो देखिए कोना कोनी गुना कर देंगे तो फाइव एक्स माइनस पचहत्तर बराबर फोर एक्स हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पे फाइव एक्स में से फोर एक्स घटा देंगे तो एक्स बराबर सेवेंटी फाइव आ जाएगा। तो यहाँ पे बोल रहा है उस संख्या का चालीस प्रतिशत क्या होगा। तो देखिए संख्या हम लोगों को निकल गया x बराबर पचहत्तर, तो पचहत्तर का चालीस प्रतिशत कितना होगा, तो पचहत्तर का चालीस प्रतिशत, तो पचहत्तर को हम चालीस प्रतिशत से गुना कर देंगे तो देखिए ये ज़ीरो ये ज़ीरो कट हो जाएंगे, ठीक है, दो दूनी चार और दो पंचे दस, देखिए पाँच एकन पाँच और पचे पच्चीस, तो यहाँ आंसर आ गया पंद्रह दूनी तीस। देखिए हम लोगों का अगला क्वेश्चन है, देखिए इसमें दिया गया the salary of a person is first increased by twenty percent. देखिए एक आदमी है जिसके सैलरी में पहले वो बीस प्रतिशत की वृद्धि किया and then it is decreased by twenty percent और फिर उसके सैलरी में ट्वेंटी परसेंट घटा दिया गया है, तो his salary will be increased और डिक्रीज्ड बाय। तो हम लोगों से यहाँ पे पूछ रहा है कि उसके सैलरी में इंक्रीजिंग होगी या डिक्रीजिंग। तो देखिए बहुत ही इजी क्वेश्चन है, इसके कुछ फॉर्मूलाज हैं देखिए, और इसके कुछ नोट्स हैं जो हम आप लोगों को यहाँ पे लिखा दिए गए हैं। देखिए यहाँ पे ये आप लोग नोट डाउन कर लीजिएगा। अगर प्रश्न में कमी प्रतिशत वृद्धि प्रतिशत दोनों एक समान हो तो उस प्रति उस परिस्थिति में हमेशा कमी ही होती है। देखिए अगर ऐसा क्वेश्चन दिया रहेगा कि मतलब मान लीजिए कि यहाँ पे हम बीस प्रतिशत दिए हैं लेकिन वहाँ चालीस प्रतिशत और साठ प्रतिशत कुछ भी दिया हो, तो जैसे चालीस प्रतिशत की वृद्धि की है तो चालीस प्रतिशत की कमी भी कर दी गई है, तो उस परिस्थिति में हमेशा कमी ही होती है, हमेशा कमी प्रतिशत ही होती है, कभी भी वृद्धि नहीं होती है। तो देखिए इसका क्या फॉर्मूला है, अगर ऐसा रहेगा तो कमी प्रतिशत बराबर हो जाएगा लाभ या हानि का स्क्वायर बट्टे सौ। देखिए यहाँ पे हमेशा कमी ही होगी और ये आप लोगों का ये फॉर्मूला है, प्लीज़ आप लोग नोट डाउन कर लीजिएगा अपने कॉपी में। तो देखिए कमी प्रतिशत, तो लाभ या हानि, तो लाभ हानि दोनों सेम ही दिया है, ऑफ कोर्स सेम दिया रहेगा तभी ये फॉर्मूला अप्लाई होगा। सो देखिए लाभ और हानि कितना है, बीस प्रतिशत, तो बीस का स्क्वायर कर दिए हैं बट्टे एक सौ, तो बीस का स्क्वायर कर देंगे तो बीस बीस है चार सौ बट्टे एक सौ। तो देखिए यहाँ पे हम लोगों को चार प्रतिशत की कमी हुई है। ठीक है, हम लोग अब यहीं पे ये लास्ट क्वेश्चन था हम लोगों का। So please thank you so much. Please अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। सो।